Firstbyte की खबरें लगातार देखने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं। इस खबर के प्रायोजक है जैना ज्वेलर्स, आबूलेन, Meerut.
दरवाजे की तरफ टकटकी बांधे देख रही ये आंखें बूढ़ी हो गई हैं। अपनों को याद करके रोते रोते इन आंखों के आंसू सूख गए हैं। इन बूढ़ी आंखों को इंतजार है किसी अपने का जो इन्हें घर ले जाए, इनके बुढ़ापे का सहारा बने। जिन बेटों को पाल पोस कर बड़ा किया, काबिल बनाया, आज वो इनकी सूरत भी नहीं देखना चाहते हैं। Meerut में आज Firstbyte की टीम जब गंगानगर स्थित दादा दादी निवास श्री साई सेवा संस्थान वृद्धाश्रम पहुंची तो लगा ये कौन सी दुनिया है जहां सब कुछ होते हुए भी लोग बेघर हैं। बच्चों के इंतजार में तरसती आंखें ये बता रही हैं कि यहां सब कुछ है मगर घर नहीं है। यहां सब अपने हैं मगर परिवार नहीं है। चलिए तो जानते हैं अपनों ने ही जिन्हें बेसहारा छोड़ दिया हो उनकी कहानी, उन्हीं की जबानी।
बस मैं यही कह सकती हूँ कि जो उन्होंने मेरे साथ करा वो मैं उनके साथ नहीं करना चाहती। मैं यहाँ खुश हूँ, वे वहाँ खुश रहो, बस मैं इससे ज़्यादा नहीं कहना चाहती।
तो आपके बच्चे आपको वापस बुलाते नहीं हैं?
बस बुलाते तो चली जाती।
कहते हैं कि मां बाप की दुआओं में बड़ी ताकत होती है, पर क्या कभी सोचा है उनकी दुआ अगर बद्दुआ बन जाए तो क्या होगा?
इतने सालों से आप आश्रम में रह रहे हैं।
मुझे कई साल हो गए, कोई औलाद ना रोटी दे और ना कुछ करे।
कितने बच्चे हैं आपके?
चार लड़के,
चार लड़के, चारों में से कोई किसी
कोई नहीं।
और क्या करते हैं आपके बच्चे?
बड़ा लड़का अशोक मंत्री है भाजपा का, वो शराब पी के मार पिटाई कर रहा था। दूसरा राम कुमार है, वो डॉक्टर है। तीसरा राजेश है, वो भी डॉक्टर है। एक संजय है, वो भी डॉक्टर है। हाँ, मैं सहारनपुर राम आश्रम में रहा, मानव मंदिर है वहाँ तो गुंडागर्दी ज़्यादा होती।
मतलब बच्चे आपके डॉक्टर और विधायक, मतलब बीजेपी की कार्यकर्ता है, लेकिन फिर भी आपके लिए उनके घर में जगह नहीं है।
हाँ है। ना ना है नहीं, नु कहता था निकट के चला जाओ सवेरे उठ के।
और बहुएं आपके
बहू है तो जब औलाद ही नहीं है तो बहुएं क्या करेंगी? नु तो पोते भी हैं, पोता का कोई मतलब कोई फ़ोन नंबर नहीं आता।
बच्चे आते हैं आपसे मिलने?
हाँ जी, ना ना कोई फ़ोन भी नहीं होता कभी, कोई मतलब वास्ता ही नहीं।
बच्चे मिलने आते हैं आपसे?
नंबर है उन्हें पता, फ़ोन का नंबर है, कोई ज़रूरत नहीं, उन्हें कोई मतलब ही नहीं है।
बात नहीं करते। तो आप ये कह रहे हैं कि
नहीं, मैं तो औलाद ही माड़ी है, पता नहीं चौदह 9 लाख पैदा हुए। मकान है, एक 850 गज में कोठी है, एक 400 गज में कोठी है, 6 कार खड़ी घर में, तो क्या करें? मेरे लिए तो यो महल है, ये शीश महल है। बहुत बहुत तवज्जो करते हैं बेचारे।
जी, आपका नाम?
सुखराम नाम बेटे।
कहाँ के रहने वाले हैं आप?
भैया रहने वाले तो हम जन्मभूमि बैसुम्मा है और तुम बच्चे यहाँ पे कंकर खेड़े हैं।
अच्छा, कितने लोग हैं आपके परिवार में?
मेरे परिवार में 3 लड़के हैं और 4 बहू हैं, 5 पोते हैं, 4 पोती है।
3 लड़के और 4 बहुएं?
हाँ।
मतलब
नहीं, 4 लड़के हैं, एक गुजर गया।
अच्छा।
अब पोते हैं मेरे।
हाँ जी।
यहाँ पे कब से हैं आप?
मुझे अब ये 2 साल हो जाएंगे, 2-3 महीने बाद। हाँ जी।
से बातचीत होती है?
जी नहीं, एक लड़का छोटा है जी, उससे होती है बस।
किसी से भी नहीं।
उससे बात होती है।
हाँ जी बाबू जी।
क्या वो आपको नहीं कहता कि आप मेरे साथ ही रहिए?
नहीं जी, वे नहीं कहते। एक छोटा लड़का बस दवा गोली वो देता है 10-20 रुपए की एक महीने में, यानी कोई मेरा वो नहीं देता जी साथ।
एक पिता अपने बच्चों के लिए काम करता है, क्या इसलिए कि जब उसकी जरूरत ना हो तो उसे बेसहारा छोड़ दिया जाए और वो अपने बच्चों के साथ रहने के लिए तरस जाए?
Meerut से हूँ।
अच्छा, घर में कितने जने हैं आपके?
घर में मेरे घर तो वो ख़त्म हो गया बेटा, पर 3 लड़के हैं मेरे और एक पत्नी है जो मेरी सेकंड पत्नी है।
वो लड़के जो है आपको अपने घर पे नहीं रखते?
वो तैयार है, उनका घर ही नहीं है। मेरी पत्नी का घर है, उसके वजह से सारा हुआ बेटा।
तो पत्नी रखने को तैयार नहीं है?
ना।
एक बूढ़ी मां जो अपने मरने का इंतजार कर रही है, लेकिन इस अंतिम घड़ी में उसका बेटा उसके साथ नहीं। ऐसी तो कोई सजा कानून में भी नहीं होगी। यह कौन सा समाज है जहां बच्चे मां बाप को बेसहारा छोड़ देते हैं?
मेरा नाम माया है, मैं Meerut की ही रहने वाली हूँ। मैं 2 साल से रह रही हूँ। मेरे को तो यहाँ पे आने के बाद में अच्छा लगा, अच्छी तरह से मैं रहती हूँ, मेरे को किसी बात की प्रॉब्लम नहीं होती है। यहाँ पे जिस चीज़ की ज़रूरत होती है वो मेरे को सब चीज़ मिल जाती है।
यहाँ पे ऐसे भी लोग आते होंगे जो यहाँ पे खुश नहीं रहते होंगे, मन मार के या अपने आप को मार के उनको यहाँ पे रहना पड़ता है।
हाँ, कुछ लोग ऐसे हैं जिनको अपने बच्चों से कोई प्रॉब्लम होगी और वो यहाँ पे रह भी रहे हैं, उनका मन हो सकता है मन भी ना लग रहा हो, पर मन मार के उनको रहना पड़ रहा है। हालांकि भले ही मैं उसमें से नहीं हूँ, मगर फिर भी बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनको यहाँ पे मजबूरी बस रहना पड़ता है।
ऐसे जो लोग हैं जो मतलब मजबूरी बस रहते हैं, या तो मजबूरी है कि बच्चे नहीं चाहते हैं कि वो उनके साथ रहें, या फिर जो भी रहा हो, तो ऐसे लोगों को क्या आप संदेश देना चाहेंगे, क्या बताना चाहेंगे कि ऐसा, मतलब आपने तो देखा है, आपके आसपास लोग रहते हैं, तो क्या फील करते हैं आप?
नहीं, मैं तो उन बच्चों से यही कहूँगी कि जब मतलब माँ बाप अपने 10 बच्चों को पाल सकते हैं, क्या 10 बच्चों के अंदर कोई भी एक बच्चे के अंदर ऐसा संस्कार नहीं रहा कि अपने माँ या बाप को अकेले मतलब पाल सकते हैं मिलके? मगर ऐसा क्यों नहीं यार, ऐसा होना चाहिए, उनको मतलब ध्यान रखना चाहिए अपने माँ बापों का। जब माँ बापों ने बचपन में पाला है उन्हें, उनका बचपन पूरा लैट्रिन बाथरूम से सब तरीके से करके उनको किया है, तो बच्चों को भी थोड़ा सा इतना होना चाहिए कि अपने माँ बापों का ध्यान बुढ़ापे में रखना चाहिए।
श्री साई सेवा संस्थान की नम्रता शर्मा, जो इन बूढ़े माता पिताओं का ध्यान रखती है अपने माता पिता की तरह, आइए जानते हैं उनसे क्या कहना है उनका।
पहले मैंने 12 साल एज ए वार्डन जॉब करी, वो महिला निगम द्वारा चल रहा था, तो उसमें जॉब करी मैंने 12 साल। फिर 2017 में रिजाइन देने के बाद ये मैंने अपनी खुद की संस्था चलाई, रजिस्ट्रेशन करवाया। और पहले जहाँ जॉब थी वहाँ सिर्फ अम्माएँ थीं, यहाँ मैंने सोचा बाबाओं का भी होना चाहिए, तो अम्मा बाबा दोनों का मैंने खोला।
अभी मतलब कितने लोग आपके यहाँ पे हैं?
मेरे यहाँ 22 अम्मा बाबा हैं।
22 अम्मा बाबा है, तो सारी जिम्मेदारी आपके ऊपर होती है इनका देखभाल करना।
हाँ जी। हाँ जी, अभी मैं हूँ, मेरे हस्बैंड हैं मिस्टर नलिन शर्मा, जो पूरा सहयोग देते हैं।
जी।
तो
अध्यक्ष वो हैं यहाँ के।
ये सारी चीज़ देखने संभालने में, ये आप बागडोर संभालते हैं इसकी संरक्षण की या फिर कहें जिम्मेदारी लोगों की, तो इसमें किस किस तरह की आपको कोई परेशानी आती है या
हाँ जी। परेशानी आती है क्योंकि जो भी काम होता है फंड के बिना तो अवेलेबल है ही नहीं, और पब्लिक का भी सहयोग पूरा है मेरे साथ। पर यह है कि पब्लिक राशन कपड़े ये ही दे सकती है, जो बिल्डिंग का रेंट है या और भी खर्चे होते हैं वो सब तो करने ही पड़ते हैं।
जी, तो फंडिंग्स अगर मैं पूछना चाहूँगी, अगर आप डिस्क्लोज़ करना चाहेंगी, फंडिंग्स कहाँ-कहाँ से आती है आपको?
तो फंडिंग का, हाँ जी, फंडिंग्स कहीं से नहीं आती है। जो मेरा जितना भी जमा पूंजी थी वो सब कुछ लगा चुकी हूँ। अब मैं इस टाइम पे खाली हूँ।
सेवा करके बट आपको अच्छा लगता है?
हाँ जी, ये है कि पहले मजबूरी थी कि जॉब के लिए निकली थी, फिर वो कब मेरा शौक़ हॉबी बन गई कि बुज़ुर्गों का भी कोई होना चाहिए।
जी, बिल्कुल।
तो मैं तो यही कहूँगी कि जो भी धन दौलत है वो कोई साथ लेके नहीं जाता।
हाँ, बिल्कुल।
आज भूकंप आ जाए, प्रलय आ जाए, तो वो सारी चीज़ें वेस्ट हैं।
हुँ।
लेकिन जो अम्मा बाबा मेरे साथ हैं, उनका इतना सबका आशीर्वाद है, इससे ज़्यादा हम दोनों हस्बैंड वाइफ से ज़्यादा किस्मत
जी, बिल्कुल।
अच्छा, जैसे अम्मा बाबा जो यहाँ पे आपके रहते हैं ज़्यादातर, जिनको या तो बच्चे छोड़ जाते हैं या किसी कारणवश मजबूरी में ही यहाँ पे लोगों का आना होता है एक तरीके से अगर देखा जाए तो, ऐसे बच्चे जो माँ बाप को छोड़ देते हैं, इस तरीके की जगहों पे छोड़ जाते हैं, नो डाउट आप ख्याल रखते हैं, बट अपना परिवार और अपने बच्चे बच्चे ही होते हैं, तो उन बच्चों को आप क्या मैसेज देना चाहेंगी जो इस तरह के कदम उठाते हैं?
वाले कौन होंगे। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। बच्चों को मैं यही मैसेज देना चाहूँगी कि सबसे बड़ी बात तो ये है कि इस तरह की औलाद अगर हो तो ना हो, बे औलाद हो वो ज़्यादा बेटर है।
इस खास पेशकश में बस इतना ही। देखते रहिए firstbyte.tv।